हलो साथियो वेलकम डू आसीस क्लासेश आज हमारा सॉलिड स्टेट में कुछ लाज टॉपिक बचा हुआ था जिसमें बात कर लेते हैं नॉन इस्टॉइकोमेट्रिक डिफेक्ट अब नॉन इस्टॉइकोमेट्रिक डिफेक्ट होता क्या है सबसे पहले इसकी डेफिनीशन प क्या होता है कि जब किसी एकेम में क्या होता है यह जब किसी सॉलिड में क्या होता है कैटायन और कि एन्य-वन के जमनमबर क्या हो जाते हैं तो वहाँ पर जो डिफेक्ट और आयन के नंबर में क्या हो जाता है थोड़ा डिस्टर्बेंस आ जाता है तो जब डिस्टर्ब हो जाते हैं यह आयन हमारे तो वहां पर नॉन इस्ट्राइकोमेट्रिक डिफेक्ट बनता है ठीक है non-stichometric defect की बात कर लेते हैं तो यह कितने प्रकार का होता है तो यह हमारा दो प्रकार का होता है ठीक है two types का होता है first type क्या है metal deficiency defect metal deficiency defect का मतलब होता है in this solid have less number of less number of metal related to the disturbed stoichometric propagation देखो यहाँ पर metal deficiency defect का मतलब क्या होता है कि कोई ऐसा solid जहाँ पर क्या होता है कि metals हमारा कम हो मतलब हमारे पास अगर यह solid है यहाँ पर अगर माल लेते हैं कि metal इतना बाकी अधर चीज़े हैं ठीक है एक solid में metal की जहाँ पर quantity कम होगी तो वहाँ पर क्या होगा metal deficiency defect बनेगा ठीक है उसके बाद में आ जाता है दूसरा टाइप यह हमारा metal excess defect metal excess defect का मतलब होता है कि it is the types of defect observe the crystals in which excess of metal occurs ठीक है मतलब कोई ऐसा crystal या ऐसा solid जहां पर क्या हो कि metal ज्यादा हो और metal ज्यादा हो तो फिर वहाँ पर क्या होता है metal excess defect होता है तो non stoichiometric का मतलब क्या हूँ और निखित्र हैं और तो टाइन ज्यादा ज्यादा हो जाएंगे? सब्सक्रावल घर C और यह ब्रकार के गए मतलब जहां पर हो सोलिटी ज्यादा कह सब्सक्राइब मतलब जहाँ पर कोई solid हो लेकिन उसमें metal की quantity कम हो ठीक है तो वहाँ पर metal deficiency defect हा जाएगा और अगर metal excess defect मतलब ऐसा solid जहाँ पर क्या हो कि metal ज्यादा हो ठीक है यानि कोई solid है तो उसमें क्या हो metal ज्यादा हो और other component जो भी हो उसमें वो कम हो तो वह हो जाता है हमारा metal excess defect ठीक है तो solid state में यह हमारा theoretical last chapter था अब हम कुछ numerical पढ़ेंगे next topic में तो आज के लिए इतना है आयोप सब को समझ में आया होगा